By six, ठीक है, hundred to three hundred fifty divisible by by six. तो ये तो श्योर हो गया कि डी की वैल्यू सिक्स है यहाँ पे, ठीक है। तो हंड्रेड को हम सिक्स से डिवाइड करेंगे ऐसे, सिक्स वन द सिक्स फोर फोर्टी, ठीक है, सिक्स सिक्स द थर्टी सिक्स फोर, ठीक है। तो ये फोर रिमाइंडर आया, तो हमारे पास हमें सिक्स चाहिए, यहाँ पे सिक्स रिमाइंडर आ जाए तो ये डिवाइड हो जाएगा सेवनटीन के साथ पूरा पूरा। इसके लिए यहाँ पे दो टू होने चाहिए, इसका मतलब है फर्स्ट नंबर जो है ए वो वन ज़ीरो टू का, वो आपको पता है सिक्स माइनस ऐसे भी कर सकते हो ना आप टू, तो ये वाले टू इसमें ऐड कर, ऐड करने वाला प्रोसीजर सीधा ऐसे होता है, सब्ट्रैक्ट करने वाला सीधा ही होता है कि ये रिमाइंडर जो भी है उसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे। जैसे थ्री फिफ्टी से हम करेंगे, अभी थ्री फिफ्टी है, इसको भी सिक्स से डिवाइड करेंगे थ्री फिफ्टी। अब इसको जो भी इन बिटवीन रखना है तो इसमें सब्ट्रैक्ट होंगे, वन हंड्रेड में ऐड होने थे, तो ये भी सिक्स के साथ, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होते हैं, सिक्स फाइव द थर्टी, फिफ्टी हो गए, सिक्स एट सिक्स फोर्टी एट, और ये टू आ गए। अब ये सीधे टू यहाँ पे सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, थ्री फिफ्टी माइनस टू, ठीक है, तो ये थ्री फोर्टी एट, तो एल हो गई थ्री फोर्टी एट, ठीक है। तो डी हमने ऑलरेडी सिक्स लिखी हुई है पहले। ये तीनों चीज़ें हमें मिल गई हैं, जैसे पहले क्वेश्चंस में मिलती थी, सेम है, सेम प्रोसेस है, सेम सब कुछ है, ठीक है। तो इससे हमने एन निकालना है, ठीक है। ये आपके लिए ये पहला क्वेश्चन ही मैंने आपको दे दिया है, ठीक है। तो ये एन की वैल्यू हमारे पास फोर्टी टू आएगी, आपने निकालना है जैसे पीछे वाले lectures में हमने निकाला था, सेम प्रोसेस सेम सब कुछ, कुछ नहीं चेंज हो गया, ठीक है। तो अब हम सेकंड पार्ट पे चलते हैं, इसलिए मैंने आपके ऊपर छोड़ दिया है कि पहले वाले की तरह सेम है, कोई चेंज नहीं है इसमें। सेकंड पार्ट है इसका, how many three digit numbers are divisible by six, ये नया है, how many three digit numbers which is divisible by four and six. अब ये दो नंबर आ गए फोर एंड सिक्स, ठीक है। इसके लिए नंबर्स पहले हमने how many three digit number, पहले थ्री डिजिट नंबर शुरू करते हैं। सबसे पहले हंड्रेड होता है, फिर वन ज़ीरो वन आएगा, ऐसे नाइन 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 तक आएगा। ये थ्री डिजिट नंबर हो गया। अब हमने डिवाइड फोर एंड सिक्स बोथ से करना है, divide divisible by by four and six. तो फोर एंड सिक्स का मतलब है इन दोनों का एलसीएम लिया जाएगा, फोर एंड सिक्स दोनों का एलसीएम। इसका एलसीएम लेने के two three two one three three one one, ठीक है। जैसे भी आपको आए three to the six to the twelve, L C M is equal to twelve. The number should be divisible by the number should be divisible by twelve. तो नंबर जो है वो ट्वेल्व के साथ डिवाइड होना चाहिए। पहला हमारे पास हंड्रेड था, उसके बाद नाइन नाइन्टी नाइन है। सेम प्रोसेस है। अब अब ट्वेल्व से ट्वेल्व के साथ इसको डिवाइड करना है। ऐसे मैं ए डी वो सब निकाल दूंगा, एन खुद आपने निकालना है बिकॉज एन मैं अब नहीं निकालूंगा, ठीक है। तो ट्वेल्व एट नाइन्टी सिक्स फोर, तो अब four twelve minus four is equal to eight, तो इसमें एट ऐड करने हैं हमने। ये पहला नंबर आएगा हमारे पास इसका वन ज़ीरो एट, ठीक है जी। तो पहला नंबर हमारे पास आएगा वन ज़ीरो एट, ए क्या आएगा वन ज़ीरो एट, ठीक है। एट आए इसमें ऐड करने हैं। तो नाइन नाइन्टी नाइन में को भी हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, उसके साथ एल निकालेंगे। ऐसे ही नाइन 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 इसको भी ट्वेल्व से twelve eight ninety six three thirty nine thirty six three. अब ये थ्री आ गया नीचे तो सीधे ही nine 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 minus three, ये एल आ गई हमारी नाइन नाइन सिक्स। तो डी हमारे पास अब ट्वेल्व है, डी क्या है ट्वेल्व, जो भी हमने जिसके साथ डिवाइड करते हैं वो डी होता है, बाकी सारा प्रोसेस सेम है, ठीक है। तो वो सेम ही फॉर्मूला लगेगा, L is equal to A plus N minus one into D. तो यहाँ से आपने एन जो है वो निकालनी है, ठीक है। एल की वैल्यू हमारे पास नाइन नाइन सिक्स है, ए की वैल्यू हमारे पास वन ज़ीरो एट है, एट है प्लस एन ऐसे ही रहेगा, डी हमारे पास ट्वेल्व है। कैलकुलेशन हो सकता है कि थोड़ी लेंथी हो जाए, मेरे ख्याल से तो है नहीं है। Nine nine six minus one zero eight is equal to twelve N minus twelve, तो ये सब्ट्रैक्ट कर लेने हैं आपने, ठीक है। Nine nine six minus one zero eight plus twelve is equal to twelve N, तो ये जितने भी बनेंगे नाइन नाइन सिक्स ट्वेल्व ऐड कर देने हैं, six plus two eight nine ten ten, इसमें से वन ज़ीरो एट सब्ट्रैक्ट होंगे तो पूरा वन थाउजेंड बन गया ये। ऐसा ही हुआ नहीं, zero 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 nine, nine hundred हो गया, ठीक है। नाइन हंड्रेड हुआ तो नाइन हंड्रेड को हम डिवाइड कर लेंगे इसके साथ, तो ये आएगा nine hundred over twelve N, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमारे पास बन जाएगी nine ninety six nine hundred twelve, eighty four, हाँ एन की वैल्यू आ गई हमारे पास सेवेंटी फाइव। ठीक है, तो कैसे भी आपने इसको सॉल्व करना है, मैंने सॉल्व कर दिया आपको वैसे तो, तो ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, आसान ही है, कैलकुलेशन आसान है, पहले आपको समझ आना चाहिए। एक थर्ड क्वेश्चन आपके लिए, बिल्कुल आपके लिए, इसको मैं कुछ भी नहीं करूँगा। How many three digit number are divisible by three और फाइव। ठीक है, तो ये पहले एंड वाला था, अब और वाला आ गया है। ठीक है, अब और वाले में थोड़ी सी तो चेंज होगी ना, तो या तो थ्री के साथ या फाइव के साथ। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है, या तो थ्री के साथ या फाइव के साथ। तो इसको हमने दो पार्ट्स में करना है। ठीक है, दो पार्ट्स में करना है, थ्री या फाइव। पहला पार्ट होगा डिविजिबल बाय थ्री, दूसरा पार्ट होगा डिविजिबल बाय फाइव। पहले थ्री के साथ करना है, नंबर आएंगे हंड्रेड ऐसे ऐसे जो भी है, दूसरा होगा हंड्रेड, ये नंबर वही रहेंगे, पहले थ्री के साथ डिवाइड करना है, उसमें से एन की कोई वैल्यू आएगी, इसमें भी एन की वैल्यू कोई ना कोई आएगी। ठीक है, दोनों में से एन की वैल्यू आएगी, जो मैं लिख देता हूँ आपको कौन कौन सी आएंगी। ठीक है, तो ये एन की वैल्यू हमारे पास जब थ्री के साथ डिविजिबल होगा तो एन की वैल्यू आएगी हमारे पास थ्री हंड्रेड, पहले में आएगी एन की वैल्यू थ्री हंड्रेड, दूसरे में आएगी एन की वैल्यू वन एटी। ठीक है, तो जब ये फाइव के साथ डिविजिबल होगा तो ऐसे आएगी, थ्री के साथ होगा तो ये आएगी। ठीक है, अब इसके साथ करेंगे three and five. Three and five का मतलब है कि थ्री एंड फाइव का एलसीएम लेना है। ठीक है, वो फिफ्टीन आएगा तो फिफ्टीन के साथ डिवाइड करना है आपने। ठीक है, तो वहाँ पे भी एक एन की वैल्यू बनेगी, वो बनेगी सिक्सटी। ये थर्ड केस होगा। ठीक है, थ्री और फाइव, या तो थ्री के साथ या फाइव के साथ, तो इसका मतलब है कि थ्री के साथ भी डिवाइड हो सकता है, फाइव के साथ ना हो कोई आपत्ति नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। अगर फाइव के साथ हो जाए, थ्री के साथ ना हो तो कोई बात नहीं है, अगर दोनों के साथ हो जाए तो भी हमें, और का मतलब है कि थ्री के साथ जहाँ फाइव के साथ जहाँ दोनों के साथ ही, दोनों भी साथ में ही आते हैं। इसलिए पहले हमने थ्री के साथ किया, उसमें एन की वैल्यू थ्री हंड्रेड आई, फिर हमने फाइव के साथ किया, उसके साथ एन की वैल्यू वन एटी आई, फिर हम थ्री एंड फाइव दोनों के साथ करेंगे बिकॉज दोनों के साथ डिवाइड होना चाहिए, तो उसमें एन की वैल्यू सिक्सटी आएगी। ये तीन क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तीन क्वेश्चंस हो गए, मैंने जो भी सॉल्व किया, अब ये तीनों पार्ट आपने अलग अलग सॉल्व करके वो मुझे सेंड करने हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर। ये फर्स्ट ही था, ठीक है, अब टू क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। तो इसमें है for an A P, A P A one, A two, A three up to so on, ठीक है। तो ये जो भी हमारे पास टर्म्स रहेंगी उसमें हमारे पास ए फोर की रेशो ए सेवन के साथ दी हुई है टू रेशो सेवन, तो ऐसे हमने फाइंड करना है ए सिक्स रेशो ए एट। ये बड़ा आसान क्वेश्चन होता है, ये इसमें कोई, पहले तो ऐसे इस रेशो का सोल्यूशन लिखते हैं, इसको हम ऐसे लिखेंगे A four over A seven two upon seven, ठीक है जी, ये लिख लिया। अब ए इसकी वैल्यू पहले नंबर हमारे पास A one A two A three ऐसे ही दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये इसमें साथ ए फोर की आएगी ए प्लस थ्री डी, इसकी आएगी A plus six D two upon seven, ठीक है। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये बन जाएगा हमारे पास seven A three D is equal to seven A twenty one D, seven three twenty one, two A twelve D, ठीक है। तो ये ए की वैल्यू हमने इन टर्म्स ऑफ डी निकालनी है, फाइव ए, तो ये उधर जाएगा twelve D minus twenty one D, nine D minus का फाइव ए। तो डी की value in terms of A आएगी, वो क्या आएगी, हम यहाँ पे टू रेशो थ्री है, यहाँ पे टू रेशो थ्री है, सेवन के साथ भी हो जाएगा, मगर यहाँ पे क्वेश्चन की स्टेटमेंट में यहाँ पे थ्री है, ठीक है। तो ये नाइन आएगा, यहाँ पे नाइन आएगा, ये नाइन हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारे पास यहाँ पे भी थ्री बनेगा, यहाँ पे वन बनेगा, वन आएगा, ठीक है। कैलकुलेशन है ये, अब दोबारा कर देता हूँ, यहाँ पे क्रॉस करके देखिए, three A nine D two A twelve D, ठीक है, three A two A twelve D nine D. तो ए की वैल्यू आ गई A is equal to थ्री डी। तो चलो ए की वैल्यू आ गई, ए की मैंने पहले भी आपको बोला था डी निकालो चाहे ए निकालो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक वैल्यू हमें चाहिए होती है, इसमें एक हमें मिल गई। अब हमारे पास आगे है ए सिक्स जो फाइंड करना है ओवर ए एट, ठीक है। तो ये ए प्लस फाइव डी, तो ये आएगी ए प्लस सेवन डी, तो ए प्लस फाइव डी को ए की वैल्यू क्या है थ्री डी, फाइव डी, अब ये आएगी थ्री डी सेवन डी, ठीक है। तो ये थ्री प्लस फाइव एट हो जाएगा, यहाँ पे आएगा एट डी, यहाँ पे आएगा टेन डी, तो डी के साथ डी कैंसिल हो गया, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, तो रेशो क्या आ गई फोर अपॉन फाइव, रेशो क्या आ गई हमारे पास, रेशो हो गई हमारे पास फोर रेशो फाइव, ठीक है। तो फोर रेशो फाइव में ये डिवाइड होगा, तो ये आसान ही होता है, बहुत मुश्किल काम नहीं है, ये आसान है। पहले दोनों को ही जो भी हमें दी हुई हैं उनको लिखना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करवानी है, फिर एक, ए की value in terms of D आ जाए, डी की value in terms of A आ जाए, दोनों को आपने फिल कर देना है, चाहे ए की निकालो चाहे डी की निकालो, आंसर सेम आएगा, ठीक है। तो ऐसा ही क्वेश्चन एक और है थर्ड, वो भी करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है P Q and R term, T P T Q T R, ये क्या दी हुई है in A B and C respectively. Show that, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, N Q minus R, sorry A Q minus R, B R minus P, C P minus Q is equal to zero. तो ये हमने प्रूव करना है। तो ये पहले बेटे टर्म पी टर्म है, पी टर्म निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है A plus P minus one into D is equal to A, ये हमें दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो ए एक साथ होगी, ये ए अलग है, इसलिए इसको मैं कैपिटल ए कर रहा हूँ, ठीक है। ये क्यों की है, बिकॉज दोनों ए ए मैच कर गई थी, ये कैंसिल हो जाएंगी, फिर आपका कोई आंसर नहीं आएगा, इसलिए सबके साथ आप ऐसे ही लिखोगे A plus Q minus one into D is equal to B, ठीक है, A plus R minus one into D is equal to C. ये इसीलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि बच्चे यहाँ पे ए के साथ ए कैंसिल कर देते हैं तो डी की वैल्यू निकाल लेते हैं, ये बहुत गलत हो जाता है, तो इसके साथ आपका जो पहले से ही ये सारा प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा, गलत हो जाएगा, कुछ भी इसमें नहीं मिलेगा, ठीक है। तो देखना क्या है हमने जो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है Q माइनस आर, तो ये देखिए Q एंड R, इन दोनों को माइनस करना है, ये इसका मतलब है कि टू एंड थ्री हम माइनस करेंगे, and R minus P, R minus P इन दोनों को भी फर्स्ट एंड थर्ड भी सब्ट्रैक्ट होंगी, ठीक है।
तो ऐसे हम सबको ही सब्ट्रैक्ट करते जाएंगे धीरे धीरे, तो जिसके साथ हमारा जो भी हमने प्रूव करना है वो हमारा पॉसिबल हो जाए। तो पहले हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, सब्ट्रैक्टिंग टू जो भी नंबर टू है फ्रॉम वन। तो टू को हम वन से सब्ट्रैक्ट करने जा रहे हैं, तो टू वाला पहले लिखेंगे A plus Q minus one into D minus A minus P minus one, सब माइनस हो जाएंगे ना, ए माइनस ए minus into D is equal to यहाँ पे बी माइनस ए, ठीक है। तो ये हमारा इसको हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया है। तो इसके साथ सबको करना है धीरे धीरे, अब पहले दो को किया है, अब थर्ड एंड सेकंड भी करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। ए के साथ ए कैंसिल हो जाएगा, तो ये बनेगा Q minus P Q D minus D minus P D minus minus plus D is equal to B minus A. अब डी के साथ डी भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बनेगा हमारे पास डी कॉमन आ जाएगा दोनों में से, तो ये बनेगा Q minus P B minus A. अब हम देखते हैं Q माइनस P हमें चाहिए, P माइनस Q चाहिए, इसलिए इसको चेंज कर देते हैं, सबको चेंज कर देते हैं। यहाँ पे भी P माइनस Q कर देंगे और ये भी A माइनस B हो जाएगा, ठीक है। साइन मैंने दोनों को कॉमन निकाल के ये कैंसिल कर दिया, ये नंबर फोर हो जाएगा अब हमारा। इसी तरह ही सेम प्रोसेस से हम, ये तो हमने अब निकाला है P माइनस Q, ठीक है। अब हम दूसरा Q माइनस R ये निकालेंगे, तो इसके लिए सब्ट्रैक्ट करेंगे हम, सब्ट्रैक्ट थ्री एंड टू, मैंने एंड लिख दिया है, किसी को भी किसी से भी कर देंगे। पहले हमने फर्स्ट सेकंड किया था, अब सेकंड थ्री करेंगे, फिर थ्री वन करेंगे, तीनों को ही सब्ट्रैक्ट करना है। यहाँ पे इसको देख के, इसको देख के कर रहे हैं। तो ये थ्री टू करेंगे तो ए के साथ बेटे ए कैंसिल हो जाएगा, सेम प्रोसीजर आएगा वही, कोई चेंज नहीं आएगी इसमें भी। तो सिमिलरली मैं यहाँ पे सिमिलरली लिख रहा हूँ, नहीं तो मैं एक कर देता हूँ आपको, ये भी कोई बात नहीं है, आपने तो तीनों ही करने हैं, करोगे तो ठीक है, ठीक है। ये आएगा, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ए क्यू माइनस आर बनाना है हमने, क्यू माइनस आर बनाना है, A plus Q minus one into D, into D minus करेंगे ए, लास्ट वाला था, थर्ड वाला कर रहे हैं हम R minus one into D minus A minus R minus one into D तो इज इक्वल टू दूसरी तरफ है तो ए बी सी, ठीक है, तो बी माइनस सी, तो क्या आएगा बी माइनस सी, तो ये ए के साथ बेटे ए कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे आएगा Q D minus D minus R D plus D is equal to B minus C. D के साथ बेटे डी कैंसिल हो जाएगा, डी कॉमन आएगा यहाँ पे, क्यू माइनस आर बन जाएगा बी माइनस सी के लिए, ठीक है जी। तो ये भी हमारे पास ये नंबर फोर हो गया ना, ये नंबर फाइव हो गया। अब सिमिलरली सब्ट्रैक्ट वन एंड थ्री, तो वन एंड थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो अब कुछ नहीं, देखिए पीछे वाला देख रहे हो आप, मेरे ख्याल से आपको ये देखिए डी, यहाँ पे भी D, Q minus R, P minus Q, A minus B, B minus C, ठीक है। तो यहाँ पे बी माइनस सी की जगह पे आएगा सी माइनस ए, ए, यहाँ पे डी ऐसे ही आएगा, क्यू माइनस आर अब बन जाएगा, देखिए अब बनाते हैं इसको भी, पी क्यू, अब ये आर आएगा, आर माइनस, अब आगे आएगा क्यू आर, यहाँ पे पी मिसिंग है तो यहाँ पे पी आ जाएगा, ठीक है, तीनों ही आने थे, ऐसे ही बनेगा ये। तो ये थर्ड वाला भी हमारे पास बन चुका है। तो अब इसकी वैल्यूज़ हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे, P minus Q, Q minus R जो भी है, ठीक है, आर एच एस जो भी राइट हैंड साइड हमें प्रूव करने के लिए दिया गया है वो क्या है, A P minus Q, B R minus P, C P minus Q, ठीक है। तो ये आर माइनस पी की वैल्यू डी उधर चला जाएगा, आर माइनस पी की वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, सबकी वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये क्या आएगी, plus B into C minus D over D, ठीक है। तो ये C minus A, sorry C minus A over D. तो इसी तरह पी माइनस क्यू की वैल्यू भी आएगी यहाँ पे, वो आएगी B minus C upon D, इसकी वैल्यू भी आएगी C A minus B upon D, ठीक है। तो इसको हम इसकी वन अपॉन डी कॉमन निकाल देते हैं सब में से, कैलकुलेशन है आगे तो सारी mathematics की कैलकुलेशन है, वो आपको जैसे भी इसको बीच में मल्टीप्लाई करना है, ये ए बी बनेगा, माइनस ए सी हो जाएगा, इसको भी बीच में ये प्लस बी सी होगा, माइनस ए बी होगा, प्लस सी ए होगा माइनस बी सी होगा, ठीक है। तो बी सी बी सी के साथ कैंसिल हो गया, C A means A C same ही होता है, ए बी इसके साथ कैंसिल हो गया, तो ये आएगा one upon D into zero, तो ज़ीरो के साथ ये ज़ीरो हो गया, तो विच इज़ प्रूव्ड हो गया, ठीक है। तो ये आसान ही था क्वेश्चन, बड़ा आसान था क्वेश्चन में कोई ऐसी बात नहीं थी कि बहुत मुश्किल है या क्या, क्या है। तो आपने जो भी हमें दिया गया है, जैसे ये टर्म्स दी हुई है T P is equal to Q and R, पहले तो ये है कि ये ए, ए आपस में मैच नहीं, कभी डी मैच कर जाए तो उसको मैच नहीं, डी कैपिटल लिखेंगे हम, ठीक है। ये बात ए एंड डी आप स्मॉल एंड कैपिटल लिख सकते हो according to the situation, situation के हिसाब से आप लिखो। जो प्रूव करना है उसकी तरफ देखना होता है, जो भी कहीं भी आपने कभी भी प्रूव आ जाए, ठीक है, उसको आपने देखना ही है, ऑलवेजली आपने उसको देखना है कि किस तरफ को जा रहा है, प्रूव वाला चीज़ क्या कहता क्या है, जाता कहाँ को है, हम किधर को जा रहे हैं, वो किधर को जा रहा है, ये आपको देखना ही पड़ेगा। इसका कोई कोई अल्टरनेट नहीं होता है, कोई सोल्यूशन नहीं है। ऐसे आप कर ही जाओ कर ही जाओगे ये कुछ का और का और को है। सोल्यूशन में होता है कि आप जो भी कर दो तो ठीक है, ठीक है, मगर प्रूफ दैट में आपको जो भी प्रूव करना है उसकी तरफ देखना पड़ेगा, हर हर स्टेप के बाद उसको देखना पड़ेगा कि हम उस तरफ जाना है हमने। तो इसलिए हमने पहले तो जो भी स्टेटमेंट थी वो कंडीशंस लिखी, अब हमने प्रूफ वाली चीज़ देखी, Q minus R, R minus P, P minus Q, ठीक है। तो इसको हमने पहले पी माइनस क्यू वाला टर्म ये निकाली, फिर क्यू माइनस आर, फिर आर माइनस पी, तीनों निकाल के हमने सब्स्टिट्यूट कर दी, तो जो भी बन जाए वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री था, ठीक है। तो ये इतना ही क्वेश्चन इनफ है हमारे लिए अब, ठीक है। तो तीन क्वेश्चंस हमने कर दिए, दो आपको दिए, एक मेरे ख्याल से आपको दिया, एक आधा किया, एक पूरा ही आपको दे दिया है, तो वो भी आपने करने। तो इतना ही लेक्चर काफ़ी है, इनफ है, तीन क्वेश्चंस इनफ है यहाँ पे। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट बात, ठीक है, ये वाला काम नहीं रहेगा। अब सेवन्थ लेक्चर से हम सम ऑफ द सीरीज में चले जाएंगे, ठीक है। अब सम करेंगे, अब हमने टर्म्स फाइंड करनी सीखी है, आगे नया काम आएगा, सम फाइंड करना सीखेंगे। यहाँ तक का काम आपका आधा पोर्शन जो है वो कंप्लीट हो चुका है, फिर हम दोनों चीज़ें ही एक साथ आएंगी, ठीक है। पहले अब टर्म हमने सीख ली है, लास्ट टर्म क्या होती है, इसका एक ही फार्मूला है, T N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। बड़ा आसान फार्मूला है, इस फार्मूले से ही सारे सम होते हैं, फार्मूला एक ही है, ठीक है। उसको कैसे आपने एनालाइज करना है, कैसे आपने जज करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड रहेगा। आगे नया फार्मूला आएगा, उसके हिसाब से नया काम करेंगे। ओके बेटे, गुड लक, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।